अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, Sunday Comment Box में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे, मज़े में होंगे। तो आप लोग कमेंट करेंगे, क्वेश्चन करेंगे और मैं जवाब नहीं दूंगा, ऐसा कभी नहीं हुआ है और आगे कभी नहीं होगा। थोड़ा लेट हो सकता है लेकिन जवाब आपको ज़रूर मिलेगा। आज भी कुछ, अ, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो मैंने पिकअप किया। तो चलिए दोस्तों Sunday Comment Box शुरू करते हैं। दोस्तों welcome back to our channel. तो सबसे पहला जो क्वेश्चन क्या है वो क्या है, माहिका अमेजिंग वर्ल्ड, उन्होंने क्वेश्चन किया है, रैबिट को किस सीजन में परचेस करना चाहिए, please reply me in Sunday comment box. तो ऐसा कोई बात नहीं है, आप किसी भी सीजन में रैबिट परचेस कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा, लेकिन आपको मिनिमम दो महीने के बच्चे खरीदना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, टैप, अ, थर्टीन, सर हमारे फीमेल रैबिट ने पहले तीन बच्चे दी थी, फिर अभी एक बच्चे दी है, तो क्या प्रॉब्लम है, बच्चा क्यों कम दे रही है, प्लीज़ बताइए Sunday Comment Box. तो एक्चुअली ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, फीमेल रैबिट कभी कभार, अ, एक बच्चे भी जन्म देती है। तो मैंने जब पहली बार रैबिट खरीदा था, मतलब एडॉप्ट किया था, तो उस फीमेल ने सिर्फ और सिर्फ पहली बार एक ही बच्चे जन्म दी थी और उस वक्त मैं बहुत ही, अ, अपसेट था। लेकिन नेक्स्ट मंथ मुझे सेवन बेबीज मिला था। तो कभी कभार ऐसा होता है, लेकिन, अ, कुछ, अ, रीज़न भी होते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो आपके पास जो फीमेल रैबिट है, मेल रैबिट है, अगर वो दोनों हेल्दी नहीं है तो फीमेल रैबिट जो है वो कम अंडे छोड़ते हैं। तो आप सोच रहे हैं अंडे कहाँ से आ गया, तो जब रैबिट ब्रीडिंग करता है उसके बाद फीमेल रैबिट जो है वो अंडे छोड़ते हैं और वो अंडे बच्चे के रूप लेते हैं। उस अंडे को आप भ्रूण भी कह सकते हैं। तो ब्रीडिंग के बाद कितने अंडे, अ, फीमेल रैबिट छोड़ेंगे उतने ही बच्चे होंगे। तो अगर आपके पास इंडियन रैबिट है तो एक्चुअली ज़्यादातर एक से पाँच छः बच्चे देते हैं। अगर आपके पास न्यूजीलैंड वाइट है तो एक से आठ बच्चे ज़्यादा होते हैं। तो बच्चे कम होना रैबिट के ब्रीड के ऊपर भी डिपेंड करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, शायद अकरम अली, सर पिछली बार मेरे खरगोश ने नाइनटीन दिन में बच्चे दिए थे, इस बार भी क्या इतने दिन में बच्चे देगी, please reply in Sunday comment box. तो एक्चुअली रैबिट के जो गेस्टेशन पीरियड है वो एक्चुअली, अ, अट्ठाईस से बत्तीस दिन होते हैं। तो अगर कोई रैबिट अट्ठाईस दिन पहले ही बच्चे देती है तो उसको आप एबॉर्शन कह सकते हैं, मतलब बच्चे गिर जाना कह सकते हैं। वो बच्चे जन्म लेने के बाद जिंदा नहीं रहता है। एक रैबिट कभी भी, अ, उन्नीस दिन में बच्चे नहीं देती है, अगर देती भी है तो वो एबॉर्शन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संदीप भाई, मेरे पापा रैबिट मत ले बोल रहे हैं, मर गया तो पाप लगेगा बोल रहे हैं, कैसे करो बताओ। तो देखिए मरना तो सबको ही होगा, आप हो या मैं या जानवर, कोई भी जिंदा नहीं रहेगा। तो अगर आप रैबिट एडॉप्ट करने के बाद अच्छे से टेक केयर नहीं करेंगे, टाइम टू टाइम फीडिंग नहीं करवाएंगे, पानी नहीं देंगे, बीमार हो गया है, ट्रीटमेंट नहीं कर रहे हैं, तो उन हालत में अगर रैबिट मर जाएगा तो आपको पाप ज़रूर लगेगा। अदरवाइज़ अगर आप अपने रैबिट को अच्छे से टेक केयर करते हैं, बीमार हो गया है, ट्रीटमेंट भी कर रहे हैं, फिर भी उस रैबिट का डेथ हो जाता है, तो इसमें आपको कोई गलती नहीं है, आपको कोई पाप नहीं लगेगा। तो आप अपने पेरेंट्स को समझाइए, क्योंकि ये जो रैबिट है हंड्रेड प्लस ब्रीड मिलता है पूरी दुनिया में, उसमें से कुछ ही रैबिट जंगल में रहता है और ज़्यादा से ज़्यादा जो प्रजाति है रैबिट का वो पेट के हिसाब से पाला जाता है। तो इस वीडियो को आप अपने पेरेंट्स को भी दिखा सकते हैं कि रैबिट पालने से अगर वो मर जाता है तो कोई पाप आपको नहीं लगेगा। Next question, Zahid Chaudhary, sir ji rabbit को कौन से ट्री क्लिप्स खिला सकते हैं? Please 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 answer me Sunday comment box. तो आप बनाना ट्री का जो लिप्स है वो खिला सकते हैं और मक्के का पत्ते भी खिला सकते हैं, और एक ट्री होता है कोरल ट्री इंग्लिश में कहा जाता है, उसका भी पत्ते आप अपने रैबिट को दे सकते हैं। और भी बहुत सारे पेड़ है जिसका पत्ते आप अपने रैबिट को दे सकते हैं, लेकिन उसका हिंदी क्या है सच में मुझे पता नहीं है, तो इसलिए मैं बोल नहीं पा रहा हूँ। I am extremely sorry for this. Next question, Abhay Rajput, खरगोश को अड़तीस डिग्री सेल्सियस गर्मी से कैसे बचाए, प्लीज़ Sunday Comment Box. तो रैबिट ज़्यादा टेम्परेचर बिल्कुल पसंद नहीं करता है, आप तो कह रहे अड़तीस बहुत ही हाई है। तो रैबिट को गर्मी से बचाने के लिए आप जहाँ पर रैबिट को रखते हैं उस जगह पर हवा पास होना चाहिए, मतलब एक साइड से हवा आ रहा है और दूसरी साइड से वो बाहर निकल रहा है, ऐसे जगह पर रखना चाहिए। अगर आप अपने रैबिट को कूल रखना चाहते हैं तो फ़ैन यूज़ कर सकते हैं, एसी यूज़ कर सकते हैं, कूलर यूज़ कर सकते हैं, ठंडे पानी भी पिला सकते हैं, लेकिन नहलाइए मत, क्योंकि आप रैबिट को नहलाएंगे तो हो सकता है आधे घंटे एक घंटे के लिए वो ठंडा हो जाएगा, लेकिन उसके बाद फिर से वो गर्मी महसूस करेंगे। तो नहलाने की कोई ज़रूरत नहीं है। फ़ैन है तो फ़ैन यूज़ कीजिए, एसी है तो एसी ऑन कीजिए। पानी को फ्रिज में ठंडे करके, मतलब बर्फ़ बनाकर रैबिट के आसपास रख सकते हैं, इससे भी रैबिट को थोड़ा गर्मी कम लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, डीप गमित, सर क्या रैबिट को रात में दिख, दिखता है क्या? तो रैबिट रात में देखते हैं, क्योंकि इंसान के तुलना में से रैबिट का जो आई का पावर है और ईयर सुनने का जो पावर है वो बहुत ही तेज़ है। रैबिट को एक्चुअली नॉक्टर्नल एनिमल कहा जाता है, मतलब रात में ज़्यादा घूमता है, चलता है, खाना खाते हैं। सो रैबिट रात में देखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जायरा सिंह, भाई गिनी पिग ने बच्चे दिए हैं तो वो फिर से कितने दिनों बाद मीटिंग करेंगे? तो गिनी पिग जो है बच्चे देने के सोलह घंटे बाद फिर से हिट में आते हैं। अगर आप उस समय फिर से ब्रीडिंग करवाएंगे तो आने वाले बच्चे और मादा के लिए बहुत ही ख़तरा है। सो कम से कम आप दो महीने इंतज़ार कीजिए और फिर से ब्रीडिंग कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Krishna Narayan, male and female guinea pig को एक साथ ब्रीडिंग के लिए कितने दिन रखना चाहिए, प्लीज़ Please please in Sunday comment box. तो फीमेल गिनी पिग हर 16 दिन के अंतर अंतर हीट में आती है। अगर आप उस दिन ब्रीडिंग करवाएंगे तो, तो फीमेल गिनी पिग प्रेग्नेंट हो जाएगी, ठीक है। सिर्फ एक दिन ही रखना है, उसके बाद मेल एंड फीमेल को अलग अलग रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, राम बसफोर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरे पास 4 रैबिट है, 2 फीमेल 2 मेल, चारों रैबिट 5 मंथ का है, क्या मैं ब्रीडिंग कर सकता हूँ? Please reply Sunday comment box, please please. तो मैं बहुत सारे वीडियो में ऑलरेडी बता चुका हूँ कि रैबिट 5-6 महीने में बच्चे देने की लायक होती है, लेकिन ये बच्चे देने के लिए सही उम्र नहीं है। कम से कम आपको 8 या 9 महीने इंतज़ार करना होगा और उसके बाद आप ब्रीडिंग करवाएंगे तो रैबिट और रैबिट के बच्चे का हेल्थ अच्छा रहेगा। अगर आप अर्ली ब्रीडिंग करवाएंगे तो रैबिट को बच्चे के लिए जो दूध जनरेट करना है वो नहीं कर पाते हैं, फीमेल का हेल्थ इशू हो जाता है, बच्चे काफ़ी वीक होते हैं और मर भी जा सकता है। सो अर्ली ब्रीडिंग कभी भी मत कीजिए, कम से कम 8 या 9 महीने होने दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनिल रास, मेरे मेल रैबिट बहुत ज़्यादा काट लग रहा काटने लग गया है, पीछे दौड़ता है और बहुत बुरा काटता है, क्या करें? तो अगर कोई मेल रैबिट काटता है तो इसका 2 रीज़न है। सबसे पहला हार्मोन चेंजेस, 1-2 महीने के अंतर अंतर रैबिट को एक्चुअली हार्मोन जो है वो बहुत ही इरिटेट करता है और मेल रैबिट एग्रेसिव हो जाती है, ठीक है। तो आप एक काम कीजिए, उस मेल रैबिट को कुछ दिनों के लिए केस के अंदर रखिए, जब वो नॉर्मल हो जाएगा उसके बाद बाहर निकालें। दूसरा जो रीज़न है, अगर आप अपनी रैबिट को जाने अनजाने में चोट पहुंचाया है तो रैबिट आपको काट सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओप गेमिंग, रैबिट को हेल्दी कैसे रखें, please reply Sunday comment box. तो रैबिट को हेल्दी रखने के लिए डाइट अच्छा देना होगा, रैबिट के साथ टाइम स्पेंड करना होगा, एक्सरसाइज करवाना होगा, मतलब घूमने के लिए ले जाना है रैबिट को, टाइम टू टाइम खाना देना होगा, पानी भी 24 घंटे रखना होगा। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका रैबिट हेल्दी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, rabbits लवर, मेरी फीमेल रैबिट मेल रैबिट को ब्रीडिंग करने नहीं दे रही है, दूर भाग गया रही है, प्लीज़ रिप्लाई। तो अगर कोई फीमेल रैबिट मेल रैबिट से दूर भागता है या ब्रीडिंग नहीं करना चाहती है तो इसका भी 2 रीज़न है। फर्स्ट ऑफ ऑल, आपका जो फीमेल रैबिट है वो ऑलरेडी प्रेग्नेंट है और नहीं तो ब्रीडिंग के लिए राजी नहीं है या बच्चे नहीं लेना चाहती है, तो एनिमल के साथ फोर्स करना मेरे हिसाब से अच्छा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुमित जात, मेरे पास एक जंगली रैबिट है, क्या मैं उसे पाल सकता हूँ क्या? Please give answer in Sunday comment box. तो जंगली खरगोश आप पाल सकते हैं लेकिन वो ट्रेन नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉरी दोस्तों और कोई क्वेश्चन नहीं है, तो उम्मीद करता हूँ जो भी क्वेश्चंस था वो बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस था और आपको अच्छा भी लगा है। अगर आप रैबिट के बारे में कुछ जानना चाहते हैं, कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर कमेंट करिए, मैं आपका रिप्लाई देने के लिए कोशिश करूंगा। तो आज के लिए इतना ही, खुश रहे, मस्त रहे, इस चैनल से जुड़े रहे। खुदा हाफिज़।